नमस्कार बच्चों, INFERO CLASSES में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग बेटा एक प्रॉपर कोड लिखने वाले हैं, ठीक है। आज एक प्रॉपर हम लोग प्रोग्राम पूरा बनाएँगे और ये मैंने इसलिए डिसाइड किया डायरेक्ट अब प्रोग्राम बनाने का क्योंकि मुझे लगता है कि now you are ready to learn directly from the program. अब ऐसे लेक्चर कंटिन्यूअस हम लोग लेंगे, बट मुझे लगता है कि अब मुझे पहले एक एक कोड, कोई कोड लिखा करके दिखा करके फिर हमको वापस से बेसिक्स पर जाना होगा, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, एक कोड लिखेंगे और उस कोड को किस तरीके से एग्जीक्यूट हुआ है और उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमको पता नहीं है या पता है, उनको एक एक करके समझेंगे। फिर वापस आ, क्या करेंगे, ब्लैक बोर्ड पे आकर के हर एक चीज़ को कि वो वो चीज़ क्या है या ये चीज़ क्या है या फिर दूसरी जो चीज़ हमने उस फंक्शन में यूज़ करी है या प्रोग्राम में यूज़ करी है वो क्या है, एक एक करके फिर डिस्कस कर लेंगे। लेकिन हम लोग आज एक प्रॉपर एक प्रोग्राम लिखकर देख ही लेते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है तो थोड़ा सा उसको अपने अपने जो अंदर डिजायर्स हैं उनको पूरा करने के लिए भी आज हम लोग कोड एक तैयार करते हैं, ठीक है। तो कोड जो मैं तैयार कर रहा हूं वो मैंने बनाया है प्रोग्राम किसके ऊपर, सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर। अब मुझे ये तो पता नहीं है कि आप लोग कौन सी क्लास के स्टूडेंट्स हो, बाकी कौन कौन सी क्लास के स्टूडेंट्स देख रहे हैं, बट ये जो सिंपल इंटरेस्ट है, मुझे लगता है सिंपल इंटरेस्ट जो होता है वो काफ़ी छोटी क्लास से ही सिखाया जाता है, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट निकालना काफ़ी छोटी क्लास से ही सिखाया जाता है। चलो, अगर किसी को सिंपल इंटरेस्ट नहीं भी पता है तब भी कोई बात नहीं है, मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिख के बता रहा हूँ। सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है P into P into N into R divided by hundred, ठीक है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड ये फॉर्मूला होता है। और इस फॉर्मूले का हमको आज कोड करना है, programming करनी है। अगर किसी बच्चे को सिंपल इंटरेस्ट नहीं भी पता है तब भी कोई बात नहीं है, मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया है और इसी फॉर्मूले को हम लोग आज programming के रूप में इसको तब्दील करेंगे, इसको कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। आई बात समझ में? अब इस फॉर्मूले को हम लोग कैसे प्रोग्राम में यूज करें, कैसे हम लोग इसको कन्वर्ट करें, कैसे इसका हम लोग कोड लिखें, वो हम लोग समझने जा रहे हैं। तो मैंने लिखा हुआ है, एग्जीक्यूट करके मैं दिखा दूँगा बाद में, लेकिन मैंने लिखा हुआ है और उसको मैं यहाँ पर लेकर के आता हूँ और समझाता हूँ एक एक करके कि कैसे वो फाइल जो है काम करती है, ठीक है। इस तरीके का ये है, यहाँ पर लेकर के आ गया हूँ मैं, ठीक है। और अब मैं इसकी मदद से आपको समझाऊँगा कि ये जो कोड मैंने लिखा है हर एक लाइन का मतलब क्या है, हर एक जो चीजें हैं मेरे को लगता है इसके थ्रू ही मुझे बतानी चाहिए आप लोगों को, ठीक है। तो क्या कहते हो, करें स्टार्ट? तो देखो, ये जो है मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को डिस्कस कर ही लिया था। क्या डिस्कस कर लिया था सर आपने? ये जो होता है, ये ये होते हैं कमेंट्स। कमेंट्स जो होते हैं वो एग्जीक्यूट नहीं होते हैं प्रोग्राम में, ये सिर्फ हमारे यूजर को और थर्ड पर्सन को बताने के लिए होता है कि ये प्रोग्राम किसके बारे में है, ठीक है। ये एग्जीक्यूट, ये लाइनें जो हैं ये एग्जीक्यूट नहीं होंगी, ये सिर्फ मुझे बता रहा है अच्छा कैलकुलेशन ऑफ सिंपल इंटरेस्ट का प्रोग्राम है। अच्छा ये सुशील कुमार ने लिखा है इस तारीख को, ओके ओके ओके। फिर यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर मैंने फॉर्मूला जो है वो कोड में लिखा है, तो मुझे एज अ थर्ड पर्सन कैसे पता चलेगा कि ये S I P N R ये ये क्या कर दिया, मुझे कैसे पता चलेगा? तो मैंने बताने के लिए बस लिख दिया। इसको आप नहीं भी लिखोगे ना तब भी चलेगा, इसको आप नहीं भी लिखोगे तब भी चलेगा, ये सब आप नहीं भी लिखोगे तब भी आपका प्रोग्राम में कोई दिक्कत नहीं आएगी, चलेगा ही वो चलेगा, क्योंकि ये कोई आपका जब प्रोग्राम रन होता है तो उसमें एग्जीक्यूट नहीं होता है, ठीक है। तो ये देखिए, ये मैंने बता रहा है कि फॉर्मूला ऑफ सिंपल इंटरेस्ट है ये, ठीक है। मैंने यहाँ पर कमेंट लिख दिया है, कमेंट लिख करके बता रहा हूं कि ये जो मैंने लिखा हुआ है ना बेटा, ये क्या है, ये एक फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला है? सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला है। तो थर्ड पर्सन को पता चलेगा, अच्छा ये जो लाइन लिख, लिखी है इसने, ये सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला है, ओके ओके ओके, इस तरीके का बात है, ठीक है। तो ये स्टार्ट होता है ऐसे, ठीक है, और एंड होता है ऐसे। आई बात समझ में? ये चीज याद रखना, ये मैंने लास्ट क्लास में भी बताई थी। चलिए अब ऐसी क्या चीज जो नई चीज मैं बताने वाला हूँ, तो नई चीज है बेटा, देखो स्टार्टिंग से हम लोग चलते हैं, hash include. Sir hash include मतलब क्या होता है? हर बार जब भी आप प्रोग्राम स्टार्ट करते हो तो आप हैश इंक्लूड लिखते हो। हैश इंक्लूड मतलब क्या होता है? तो बेटा हैश इंक्लूड मतलब मैं बताने जा रहा हूं आपको, हैश इंक्लूड मतलब होता है pre processor directive, pre processor directive बोलते हैं इसको, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव बोलते हैं। सर प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव मतलब क्या होता है? प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव मतलब ये होता है बेटा कि प्रोसेसिंग से पहले एक डायरेक्टिव है जो कि आपको बता रहा है कि इंक्लूड करो, कि इंक्लूड करो किसको, हेडर फाइल को इंक्लूड करो। डॉट एच है ना, डॉट एच मतलब होता है हेडर फाइल, ठीक है। आई बात समझ में? अच्छा ये हेडर फाइल क्यों इंक्लूड करवाई, और ये स्टूडियो वाली कौन सी है, S T D I O, S T D, S T D I O करके एक हमारी हेडर फाइल है, इसको इंक्लूड करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो एस टी डी I O क्या होती है मेरी, एस टी डी I O होता है standard, standard input, standard input, ठीक है, एंड आउटपुट फाइल, ठीक है। ये standard input and output file है। इसको, इस फाइल को, इस हेडर फाइल को, इस हेडर फाइल को, इस हेडर फाइल को वो कह रहा है कि इंक्लूड कर लीजिए आप, ठीक है। तो मुझे ये हेडर फाइल क्यों इंक्लूड करनी है? क्योंकि बेटा देखो जब भी मैं प्रोग्राम लिखता हूं, मैंने आपको बताया कुछ एक प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये प्रिंटफ हो गया, ये प्रिंटफ एक प्री डिफाइंड फंक्शन है जो कि मेरे प्रोग्राम को बता रहा है, मेरे कंपाइलर को बता रहा है कि सिंपल इंटरेस्ट की वैल्यू को प्रिंट करो, ठीक है। तो ऑलरेडी ये जो प्रोग्राम है ये इसकी कहीं डेफिनेशन स्टोर होगी, ठीक है, इसकी जो इंस्ट्रक्शन वो कहीं स्टोर होगी, तो इसकी जो डेफिनेशन वगैरह स्टोर है वो स्टोर है अपना हमारे एस टी डी I O में, एस टी डी I O में, यानी एस टी डी I O जो हेडर फाइल है उस हेडर फाइल में ऑलरेडी इसकी डेफिनेशन जो है वो स्टोर्ड है। अगर मैं हेडर फ़ाइल को इंक्लूड नहीं करता हूँ तो प्रिंट एफ़ का एरर आ जाएगा, आप प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन यूज़ ही नहीं कर पाओगे। तो यहाँ मैं आपको रन करके दिखाता हूँ, सपोज़, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको क्या करता हूँ, मैं प्रिंट एफ़ को हटा देता हूँ, ठीक है। एक बार मैं क्या करता हूँ, प्रिंट एफ़ को हटा ही देता हूँ। नहीं, प्रिंट एफ़ क्यों हटा रहा हूँ, प्रिंट एफ़ नहीं हटाते, एस टी डी I O हटा देते हैं, ठीक है, एस टी डी I O हटा देते हैं, हेडर फ़ाइल इंक्लूड नहीं करते, तो प्रिंट एफ़ का एरर आ जाना चाहिए, करेक्ट। तो मैं यहाँ पर एग्जीक्यूट करूँ, रन करूँ, तो मेरा एरर आना चाहिए। देखो प्रिंट एफ़ का एरर आ गया, पहले ही ऊपर ही प्रिंट एफ़ का एरर आ गया। क्या बोल रहा है, error print F was not declared in this scope, scan F was not declared in this scope. तो स्कैन एफ, प्रिंट एफ ये सब यूज करने के लिए आपको क्या करना है, आपको हेडर फाइल इंक्लूड करनी ही होगी। तो मैं यहाँ पर अब वापस से लिख देता हूँ हेडर फाइल इंक्लूड करने वाला, ठीक है। कहाँ है, ये रहा, देखो हैश इंक्लूड, हैश इंक्लूड आपका क्या करना है, मुझे हेडर फाइल्स को इंक्लूड करना है। तो S T D I O dot H, ठीक है, इसको मैं हेडर फाइल को इंक्लूड कर लिया। अब अगर मैं एग्जीक्यूट किया तो क्या रन होना चाहिए, बिल्कुल रन हो जाएगा, ठीक है, देखो बिल्कुल रन हो जाएगा। वो मांग रहा है enter the value for P N R, ठीक है, तो रन हो गया, ये मेरा कंसोल विंडो आ गया ना, कंसोल विंडो आ गया मतलब रन हो गया, ठीक है। लेकिन अभी मैं अभी थोड़ा सा और यहाँ पर बता दूँ, ठीक है, तो sir S T D I O मैंने यूज किया है to include the certain functions जिनको मैं आगे अपने प्रोग्राम में यूज करने वाला हूं, उनकी डेफिनेशन इस हेडर फाइल में है, तो मैंने यूज कर लिया। सर समझ में आ गया ये, ठीक है। अब आगे क्या सर, हमको और क्या क्या पढ़ना है इस प्रोग्राम में, और क्या क्या नई नई चीजें आ, आ गई हैं इसमें जो हमको पढ़ना है। तो देखो नेक्स्ट हम लाइन पे आते हैं, हमारा फंक्शन स्टार्ट हो गया है। अब ये इसको बोला जाता है फंक्शन, ठीक है, इसको बोला जाता है फंक्शन। जो भी, जो भी आपका इस तरीके से ब्रैकेट से एंड हो वो आपका फंक्शन होता है, ठीक है। ये ब्रैकेट से एंड हो रहा है तो ये फंक्शन है, ठीक है। अब फंक्शन कितने टाइप के होते हैं, फंक्शन कितने टाइप के होते हैं, फंक्शन कौन कौन से होते हैं, उनका रिटर्न टाइप क्या होता है, ये पूरी मैं क्लास जब कराऊँगा फंक्शन के बारे में, नेक्स्ट क्लास हो सकता है कि मैं फंक्शंस के ऊपर लूँ। तो जब मैं फंक्शंस की क्लास लूँगा तो मैं आपको बता दूँगा कि कितने टाइप के फंक्शंस होते हैं, उनकी डेफिनेशंस क्या होती है, उनका रिटर्न टाइप क्या होता है, वो सारी बातें हम लोग फंक्शंस की क्लास में पढ़ लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है जैसे ये पी एन आर और एस आई, ये तो वेरिएबल है सर, ये तो वेरिएबल है। वेरिएबल की क्लास मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिया था कि वेरिएबल मतलब होता है कि जो आपका मेमोरी लोकेशन है उसका एड्रेस डिफाइन करना, ठीक है, उसका एड्रेस डिफाइन करना, और आप जाकर वेरिएबल की मदद से अपने जो इनपुट होता है उनको आप रिसीव कर लेते हो और इसके अंदर स्टोर कर लेते हो। पी में मैं क्या स्टोर कर रहा हूं, पी में स्टोर कर रहा हूं मैं अपना प्रिंसिपल, यानी 1000 जो वैल्यू है प्रिंसिपल जो है वो मैं अपना पी में स्टोर कर रहा हूं। थ्री जो है, थ्री इयर्स, थ्री इयर्स मतलब जो टाइम है वो मैं अपना स्टोर कर रहा हूं एन में। 8.5% इंटरेस्ट जो है वो मैं रेट ऑफ़ इंटरेस्ट जो है वो मैं स्टोर कर रहा हूँ आर के अंदर में, और एस आई जो है वो मेरा सिंपल इंटरेस्ट है, उसका फॉर्मूला ये है, और ये फॉर्मूला जो है ये मैं स्टोर कर रहा हूँ एस आई के अंदर में। आई बात समझ में? तो ये तो मैंने लास्ट क्लास में कर लिया था, लेकिन सर लेकिन सर एक बात बताओ, ये इंट और ये फ्लोट क्या चीज़ है? तो ये इंट और फ्लोट बच्चे, इंट और फ्लोट इसको बोला जाता है डेटा टाइप। क्या बोला जाता है? डेटा टाइप्स बोला जाता है। डेटा टाइप्स क्या होते हैं सर? डेटा टाइप्स इसलिए होते हैं बेटा कि जैसे आपने यहाँ नंबर स्टोर किया है, तो अगर आपने इंटीजर नंबर स्टोर करना है तो आप यूज़ करते हो इंट की डिक्लेरेशन, यानी इंटीजर है मेरा, ठीक है। अगर आप डेसिमल, ये देखो 8.5, 8.5 क्या है? 8.5 है डेसिमल। अगर आपको डेसिमल स्टोर करना है तो डेसिमल के लिए आपका जो डेटा टाइप होता है वो होता है फ्लोट, ठीक है, वो होता है फ्लोट। अगर मुझे एबीसीडी कुछ मेरा नाम स्टोर करना है, सपोज मुझे सुशील, सुशील को किसी जगह स्टोर करना है, तो सुशील क्या है? ये तो कैरेक्टर है, ये तो अल्फाबेट है, ये अल्फाबेट या फिर या फिर कोई सिंबल हैश, हाँ, या कॉमा या एप्सिलॉन या कॉमा, ठीक है, डबल कोट्स, ये सारे सिंबल हो गए। इनको अगर स्टोर करना है तो इनको स्टोर करने के लिए जो डेटा टाइप होता है उसको बोला जाता है कैर। कैर मतलब कैरेक्टर स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। तो जब डेटा टाइप्स की क्लास होगी, जब डेटा टाइप्स की क्लास होगी तब हम लोग हम लोग इसको भी इंक्लूड कर लेंगे, इसको भी समझ लेंगे कि भाई जब डेटा टाइप्स की क्लास होगी तब सर इंटीजर और फ्लोट के बारे में बता देंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इनपुट दे दिया कि मेरा प्रिंसिपल थाउजेंड है, मेरा टाइम थ्री है, मेरा जो रेट है वो 8.5 है। अब मुझे कैलकुलेट करके बताओ कि मेरा सिंपल इंटरेस्ट कितना आएगा। खाली मैं अपना प्रोग्राम रन करूँ तो मुझे मेरा सिंपल इंटरेस्ट जो है वो रन होकर के मिल जाना चाहिए अब, ठीक है। तो बच्चे देखो, अब मैं जो है यहाँ पर सिंपल वही करने जा रहा हूँ, मैं यहाँ पर आपको एग्जीक्यूट करके दिखाऊँगा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने पुराना वाला लिखा हुआ है तो मैं एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ, एक मिनट, जस्ट अ सेकेंड। हाँ देखिए पुराना आ गया, अभी इसको मैं एग्जीक्यूट करके दिखाऊँगा आपको, ठीक है, कि किस तरीके से, किस तरीके से ये जो आपका प्रोग्राम है ये रन होने वाला है। तो रन करने के लिए क्या करना होता है, एग्जीक्यूट पे जाइए और कंपाइल एंड रन कर दीजिए, कंपाइल एंड रन कर दीजिए। कंपाइल एंड रन हो गया, 255 मेरा आंसर हो गया, ठीक है। 255 मतलब क्या हो गया, 255 मतलब ये हो गया सर कि अगर आपका प्रिंसिपल थाउजेंड है, टाइम थ्री इयर्स है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.5 है, तो उस केस में सिंपल इंटरेस्ट जो है वो मेरा हो जाएगा P dot P star N star R, ये जो 100 जो भी फॉर्मूला मैंने लगाया मतलब वो डायरेक्ट एस आई की जो है वो वैल्यू प्रिंट कर देगा। सर इसमें और कुछ चीजें हैं क्या, इसमें और कुछ चीजें हैं क्या? इसमें बेटा और चीजें ये हैं कि नेक्स्ट देखो, अगर आप देखोगे तो ये प्रिंट एफ के बारे में मैंने बताया जो कि स्टोर होता है आपका स्टूडियो में। लेकिन सर ये क्या है, ये परसेंटेज एफ क्या है, परसेंटेज एफ क्या है, ये ये क्या आपने लिखा है? तो परसेंटेज एफ मतलब होता है बेटा फॉर्मेट स्पेसिफायर्स, ठीक है, फॉर्मेट स्पेसिफायर्स बोलते हैं इसको। परसेंटेज एफ मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है फॉर्मेट स्पेसिफायर्स, ठीक है, इसको बोलते हैं फॉर्मेट स्पेसिफायर्स। फॉर्मेट स्पेसिफायर्स क्या होते हैं बेटा, आपको प्रिंट क्या करना है, आपको प्रिंट करना है सिंपल, सिंपल इंटरेस्ट। अभी सिंपल इंटरेस्ट जो है वो भी डेसिमल में भी आ सकता है, ठीक है। अगर डेसिमल है मतलब फ्लोट वैल्यू है, ठीक है। अगर आपको फ्लोट वैल्यू को प्रिंट करना है तो आप प्रिंटफ फंक्शन को बताओगे, फॉर्मेट बताओगे कि आप किस फॉर्मेट में प्रिंट करने वाले हो। तो मेरा जो फॉर्मेट है वो फ्लोट का फॉर्मेट है, तो मैं वही जो परसेंटेज एफ लिख रहा हूं ना, वो बता रहा हूं कि मेरा जो प्रिंट होने वाली वैल्यू है वो फ्लोट का, टाइप का फॉर्मेट स्पेसिफायर होगा उसका, ठीक है। अब क्या ऊपर आपने पहले देखा होगा कि मैंने परसेंटेज डी करके भी कई बार प्रिंट किया है, तो परसेंटेज डी मतलब होता है कि इंटीजर टाइप आपका जो फॉर्मेट स्पेसिफायर है वो इंटीजर टाइप है। परसेंटेज सी भी होता है, परसेंटेज सी मतलब क्या होता है कि आपका कैरेक्टर टाइप का फॉर्मेट स्पेसिफायर है, ठीक है। तो ये जब मैं पढ़ाऊंगा, क्या पढ़ाऊंगा, जब मैं फॉर्मेट स्पेसिफायर्स पढ़ाऊंगा, जब मैं फॉर्मेट स्पेसिफायर्स पढ़ाऊंगा तब मैं इसको इंक्लूड कर लूंगा, ठीक है। मेरी फॉर्मेट स्पेसिफायर्स की क्लास में मैं इस चीज को इंक्लूड कर लूंगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है सर ये क्या लिखा आपने, ये एन क्या लिखा आपने, इसका मतलब होता है बेटा देखो जब भी आप प्रोग्राम लिखते हो ना तो थोड़ा रीडेबल फॉर्म में होना चाहिए, थोड़ा रीडेबल फॉर्म में होना चाहिए, सारी की सारी खिचड़ी नहीं बननी चाहिए कि एक ही लाइन में सब चीज आ गया, ठीक है। तो ये मैं क्या यूज कर रहा हूं, ये फॉरवर्ड स्लैश एन मतलब होता है कि न्यू लाइन, ठीक है। फॉरवर्ड स्लैश एन मतलब होता है न्यू लाइन। न्यू लाइन मतलब क्या हो गया कि अब भैया ये आपना कैसे प्रिंट हो रहा है, ये देखो प्रिंट करेगा तो नई लाइन में, ठीक है, नई लाइन में आपका एस आई आकर के प्रिंट हो जाएगा, एकदम नई लाइन में। ये अगर आपने यूज कर लिया तो मतलब नए लाइन से आपको एस आई प्रिंट कर करके दिखाएगा वो। आई बात समझ में? तो यहाँ मेरा प्रोग्राम जो है वो फिनिश हो जाता है, यहाँ जो मेरा प्रोग्राम है फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा। यहाँ आपने क्या सीखा, यहाँ आपने सीखा कि सर हाँ एक फॉर्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट का, जिसमें P star N star R star ऐसे करके, मतलब जो भी फॉर्मूला है, स्टार मतलब क्या हो गया, स्टार मतलब मल्टीप्लाई होता है, स्टार मतलब मल्टीप्लाई होता है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। मल्टीप्लाई करके कोई भी अगर फॉर्मूला, कोई भी फॉर्मूला, मतलब जरूरी नहीं है कि सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला, कोई भी फॉर्मूला आप यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर पहले डिफाइन कीजिए, डिक्लेयर कीजिए और वहां पर जाकर के स्टोर कर दीजिए। कोई भी फॉर्मूला, मतलब मैं कह रहा हूं कोई भी, मतलब अगर आपको दो नंबर को मल्टीप्लाई करना है तो इंट पी और एन ले लिया आपने, एक ले लो एस आई ले लो सपोज, उसमें लिख दो पी इंटू एन, ठीक है, पी इंटू एन, तो वो अपने आप मल्टीप्लाई करके आपको यहाँ दिखा देगा। देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं करके दिखाता ही हूँ, ठीक है। मान लो मुझे दो नंबर को मल्टीप्लाई करने हैं, अभी इसको हटा दो, इसको, इसको हटाओ और इस, इसको भी हटा दो, ठीक है। और मेरा नंबर मल्टीप्लाई हो रहा है तो एस आई को मैं यहीं पे डिफाइन कर देता हूँ, इंटीजर टाइप में डिफाइन कर देता हूँ एस आई, ठीक है। अब मैं एस आई को लिखता हूँ कि S I is equal to P into N, ठीक है। इसको मैं मल्टीप्लाई करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अब ये जो सिंपल इंटरेस्ट का नहीं रह गया फॉर्मूला, अब ये फॉर्मूला किसका हो गया, दो नंबर को मल्टीप्लाई करने का फॉर्मूला हो गया। तो अब क्या मेरा ये प्रिंट होगा? अब इसको थोड़ा सा यहाँ पर फॉर्मेट स्पेसिफायर को डी कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको एग्जीक्यूट करके दिखाओ, एग्जीक्यूट करो इसको, कंपाइल एंड रन, ठीक है, थ्री थाउजेंड आ जाना चाहिए आंसर। देखो थ्री थाउजेंड आ गया। तो आपने मल्टीप्लाई करके दिखा दिया कि भाई three into one thousand three thousand वो एस आई में प्रिंट हो जाए। तो मैंने थ्री थाउजेंड प्रिंट करके दिखाया, नहीं देखा किसी ने तो दोबारा दिखा देते हैं, दोबारा रन कर दो भाई। हाँ देखो थ्री थाउजेंड रन हो गया, आया थ्री थाउजेंड आंसर, ठीक है। तो मतलब आप कोई भी फॉर्मूला यहाँ पर पे आप कोड कर सकते हो, कोई भी फॉर्मूला आप कोड कर सकते हो, ठीक है। लेकिन सर ये चीज तो समझ में आ गई मेरे को कि हाँ आप मल्टीप्लाई करके तो दिखा दे रहे हो, लेकिन अगर मैं चाहता हूं कि पी का जो नंबर है, पी का जो नंबर है वो मैं यूजर से लूं, मैं आपसे लूं, और एन की वैल्यू भी मैं आपसे लूं। ये वैल्यूज तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे प्रोग्राम में लिख दी है कि थाउजेंड होगी, थ्री होगी, एट पॉइंट फाइव होगी। लेकिन अगर सर मैं अपनी मर्जी से कोई भी वैल्यू डालना चाहता हूं, मैं अपनी मर्जी से कोई भी वैल्यू डालना चाहता हूं, तब मैं क्या करूंगा? तो तब मैं क्या करूंगा उसको मैं नेक्स्ट क्लास में कोड करके सिखाऊंगा आपको। नेक्स्ट क्लास में मैं सिखाऊंगा कि अपने से कोई भी आप वैल्यू यूज करके किस तरीके से कोडिंग कर सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में इसको इंक्लूड करते हैं, ठीक है। Thank you very much.